अगर आपने बुक नहीं किया है तो आपको कौन सा लेना चीए और अगर आपने S1 Pro बुक की है तो आपको क्या कैंसल कर देना चीए और क्या मैं कैंसल करने वाला हूं तो यह चीज़ अब बात कर लेते हैं दोस्तों Ola का सर्प्राइजिंग अपडेट आया है उनके लिए S1 बुक किया है जिन्होंने और जिन्होंने Ola S1 Pro स्कूटर बुक किया उसके लिए शौकिंग अपडेट आया यह है अपडेट की जिन लोगोंने S1 बुक करी है उनको उसी प्राइस में सेम हार्डवेयर जाएंगे और वो बिल्कुल S1 Pro बन जाएगा तो यहां पर बहुत इंपर्टेंट हो जाता है जानने के लिए कि वह कौन सा चूस करें S1 या फिर S1 Pro या फिर कैंसल करके S1 Pro हटाके S1 ले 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 तो यहां पर सबसे इंपर्टेंट हो जाता है यह जानना कि Ola S1 Pro और S1 में क से आपको Ola S1 Pro के सारे फीचर भी पता चल जाएंगे चलिए हम आपको सीधा ले चलते हैं Ola के स्पैसिफिकेशन के PDF में जहां दोनों S1 Pro और S1 दोनों के फीचर को कंपेर किया गया है लास्ट में कंक्लूजन बताएंगे कि आपके लिए कौन सा बैटर रहेगा और मेरे हि पहली बात टॉप स्पीड Ola S1 की टॉप स्पीड 90 किलोमीटर पर आ रहा है Ola S1 Pro के 115 रेंज Ola S1 का 121 किलोमीटर AI सर्टिफाइड रेंज है और जो Ola S1 Pro है उसका है 181 जिसको कंपनी ने बाद में इसको ट्रू रेंज बोलते हैं वो बता दिया 135 किलोमीटर एक्सलरेशन थ 0-40 किलोमीटर पर आर का स्पीड पकड़ लेगा जो कि Ather 450X से थोड़ा सा फास्ट है और Ola S1 का एक्सलरेशन 3.6 सेकेंड में 40 किलोमीटर पर आर का स्पीड ले लेगा तो यह लगभग Ather 450X के बराबर है तो मैंने Ather चलाया उसका सफिशेंट एक्सलरेशन था इवन स्पो तो आप स्पीड के मामले में चिंता ना किरें आप S1 ले सकते हैं मैं आगे और भी आपको रेंज वगएरा के बारे में बताऊंगा जो जो चीज़े यहां बतानी है मों यहां बता देता हूं और लास्ट में हम कंपेर कर लेंगे बाकी फीचर्स का एक साथ चार्जिंग ट साथ में मिलेगा उससे घर पर चार्ज करते हैं तो एसवन की बैटरी फुल चार्ज होने में फोर आर फोर्टी एट मिनट मतलब पांच घंटे के राउंड लेगे वहीं अगर एसवन प्रो की बात करें छे घंटा 30 मिनट मतलब साड़े छे घंटा लेगी मतलब आपको जल् चार्ज करब वेट 121 बोला इन्होंने और ओला एसवन प्रो का 125 लेंग्ट सेम है विड्थ सेम है हाइट सेम है वील बेज सेम है सीट हइट सेम है सीट लेंग सेम है ग्राउं क्लीरंस सेम है तो यहां तक पिलकूल फिजिकली सेम लग रही है वेट छोड़ के फ्रेम का प्रेशे का ब्रेक आप कोई भी लीवर दबाएंगे दोनों एक साथ लगेगा तो स्कीड होने के चांसे नहीं रहेंगे वेल दोनों में अलुमिनियम अलावे भील है टायर फ्रंट और येर के सेम है तो यह दोनों S1S प्रोपिले सेम है उसके बाद अगर हम फीचर्स की बात करें तो देखिए यो दोनों में कॉमन फीचर्स है वो प्रॉक्सिमिटी लॉक अनलॉक पास में जाएंगे अपनी गाड़ी के अपने आप उपन हो जाएगा रिमोट बूट लॉक अनलॉक यह भी इसमें दोनों में दिया हुआ है रिसीव कॉल मैसेज एक्स कॉन्टेक्ट्स यह सारी चीज़ें आप अपने स्क्रीन से कर सकते हैं तो फोन जब कनेक्ट होगा जून 2020 में तब आप यह फीचर्स यूज कर पाएंगे वैसी प्रॉक्सिमिटी लॉक अनलॉक का फीचर भी अभी अनलॉक नहीं हुआ है जून 2022 में होगा इन्फोटेन्मे दोनों में हैं साइडे स्टेंड जब खुला रहेगा साइडे स्टेंड तो आपकी गाड़ी चालू ही नहीं होगी एंटी थेफ्ट अलर्ट सिस्टम यह दोनों में है लेकिन अभी दोनों में यह एक्टिवेटेड नहीं है जियो फेंसिंग दोनों में है आपकी गाड़ी स और नवीगेशन दोनों में हैं लेकिन अभी शुरू नहीं होगा तो सिर्फ जो नवीगेशन है वह मार्ज 2022 में शुरू होगा बाकी जब मैं बता रहा हूं फीचर वह जून 2022 में मैकसिमम फीचर जो आईलाइटिंग फीचर थे इसके वह शुरू होगा रिवर्स मोड दोनों में दिया है वह एक्टिवेटेड रहेगा नहीं गाड़ी से ही लोगा ब्रेक अपने आप लगे रहेंगे लीवर दबाय भी न गाड़ी उस पोजिशन में रुकी रहेगी 2022 में शुरू होगा cruise control जिसको काफी लोग वेट कर रहे हैं cruise control आपको मिलेगा Ola S1 pro में S1 में नहीं मिलेगा cruise control भी June 2022 में शुरू होगा take me home lights मतलब जब आप लॉक कर घर जाएंगे थोड़ी देर के लिए light चलता रहेगा तो यह take me home lights है तो दोनों में यह feature मिलेगा S1, S1 pro मे तो वह अभी मूर्स वाले फीचर शुरू नहीं हुए हैं सिंगल टाइप का आपको थे मिलेगा उसको चेंज नहीं कर सकते जुन 2022 के बाद ही उसको चेंज कर पाएंगे और सब्सक्लाएं भिर सब्सक्राइब कर दोनों में हैं चोटी स्क्रीन चीज वैलकम प्तीज है अब काड़ी कहीं भी रहे उसमें एक लगा वहां पह अपडेट हो जाएगा आपको शोरूम लाने की जरुछान नहीं है आपको कई सर्विस सेंटर ले जाने की ज़रूद नहीं है आपके घर बैठे उसका e-sim जो है वो नेटवर्क से अपने आप अपडेट हो जाएगा बुक सर्विस अपॉइंटमेंट अप तो अभी अप ही नहीं आया है ओला का मोबाइल में एप रहेगा ओला का स्कूटर के लिए तो उससे आप अपने वीकल के बारे में डीटेल्स निकाल सकते हैं यानि कि उसमें कितना चल रहा है क्या स्पीड थी वह सारे डाटा आप निक ब्रेक पैडवियर हो गया पता ही नहीं चला और सीधर ख़र्चा बैट गया तो वह चीज़ को मिलेगा ओला S1 Pro के feature से maximum performance upgrade kit उसके अंदर लगा रहता है कोई software या फिर कोई kit होता है तो वो उसकी वज़़े से उसमें features जादा है more or less जो है physically same गाड़ी है तो ये सारे features मैंने लगवग cover कर लिये हैं अब हम बात करते हैं अगर आपने बुक नहीं किया है तो आपको कौन सा लेना चाहिए और अगर आपने S1 Pro बुक की है तो आपको क्या cancel कर देना चाहिए और क्या मैं cancel करने वाला हूँ तो ये चीज़ अब बात कर लेते हैं इसमें एक specification यहां नहीं दिया हुआ है जो मैं शायद भूल किया बताना ड्राइव मोड ड्राइव मोड आपको S1 Pro में hyper mode extra मिलेगा जिसमें बहुत ही ज्यादा acceleration है जो आपको बताया था तीन सेकेंड में 0-40 का speed ले लेगा इसमें आपको दो ही mode मिलेंगे S1 में normal mode और sports mode तो sports mode मेरे हिसाब से sufficient है 115 के speed में अगरा को नहीं चलाना है तो sports mode sufficient है battery capacity जो बहुत important है और यह मेरा सबसे concern वाला point है battery capacity यहाँ पर बताया है इन्होंने Ola S1 के लिए 2.98 kilowatt hour मतलब 3 kilowatt hour बोल सकते हैं समझने के लिए easy पड़ेगा वहीं Ola S1 Pro का है 3.97 मतलब 4 kilowatt hour तो 3 और 4 याने 1 kilowatt hour का difference है यहाँ पर तो अब यहाँ पर यह concern सबसे बड़ी चीज है मेरे लिए कि battery तो physical चीज है उसको आप software update से कैसे S1 को S1 Pro बनाएंगे अगर उसमे 2.98 kilowatt hour की battery लगी हुई है तो उसको कैसे आप software update 300,000 देने के बाद करेंगे तो या तो खुश लोगों के हिसाब से battery दोनों में सेम है बस software से उसको लॉक किया गया है उसकी capacity जैसा एथर में होता है ऐसा बता रहे है लोग तो यह पॉइंट हो सकता है कि battery तो सेम ही है लेकिन उसकी capacity को घटा दिया गया है software की मदद से हम सोचे battery सेम है और सिर्फ software से locked है तो दोनों गाडियों में जो curve weight का जो difference है 4 kg का वो कहां से आया क्योंकि battery ही काफी weight वाली चीज है पूरी गाड़ी में battery में difference होगा तभी ये curve weight में difference है तो दोनों में से एक चीज हो सकती है या तो battery अलग अलग है या तो software से lock है दोनों में से एक चीज हो सकती है क्योंकि weight different है यहाँ पर अगर चलिए ये चीज भी माल लेते हैं इसके अलावद तो हर चीज सेम हो गई मतलब आप battery भी इसमे 4 का लगा है लेकिन उसको 3 बे रोक के रखा गया है lock करके रखा गया है तो ये mail देखने के बाद बहुत से लोग ये बोल रहे है कि कोई Ola S1 तो है यह नहीं सिर्फ S1 Pro है उसी का production हो रहा है सेम गाड़िया है सारी और उसी में software का difference है mail में लिखा है कि if you'd like to unlock the amazing software features range and the full potential of Ola S1 Pro you can do so by paying just Indian rupees 30,000 तो यहाँ पर देखे रेंज भी आपको S1 Pro का मिलेगा S1 में 30,000 देने के बाद और ये बोल दिया आपका Ola S1 Pro S1 के बदले ship भी हो गया है आपके यहाँ पहुचने भी वाला है और registration process initiate 10 जनवरी से हो जाएगा तो लोगों से बिना पूछा ही उनको S1 Pro दे दिया गया है जो पैसे देंगे उनका feature unlock हो जाएगा तो अब अगर दोनों में different battery है तो same range यह कैसे दे सकते है S1 Pro का अगर दोनों में same battery है तो weight का difference इन्होंने specifications में क्यों बताया तो यह थोड़ा सा doubtful चीज है अब हम बात कर लेते हैं कि आपको कौन सी लेनी चाहिए और क्या S1 Pro cancel कर देना चाहिए हम लोग को जिन्होंने S1 Pro book किया है क्योंकि हम पहले से 30,000 रुपए दे चुके है S1 Pro के लिए तो S1 वालों को message आया है कि आपको हम S1 Pro ship कर रहे हैं और ship कर चुके हैं ऐसा लिखा हुआ है और अगर आप 30,000 रुपए देंगे तो आपकी गाड़ी S1 Pro बन जागी क्योंकि हमारे hardware सेम है एसा company का mail आया हुआ है तो अब ये बात है कि S1 वालों की चांदी हो गई है एक तरह से उन्होंने upfront 30,000 रुपए नहीं दिये हैं और उनको कभी भी चाह है जब मर जी life में 30,000 रुपए दे के अपनी गाड़ी को S1 Pro बना सकते हैं तो हम जिसनों ने S1 Pro लिए है हम extra 30,000 रुपए दे के हम तो फज गया है एक तरह से क्योंकि हम upfront ही उनको S1 Pro का price 30,000 extra दे चुके हैं हम चाहते तो उसको एक दोमेना invest करके पैसो को बढ़ा सकते थे 30,000 रुपए हम बाद में second installment में जब हमको लगता कि नहीं है अब हमको और hyper mode चाहिए हमको battery की capacity ज़ादा चाहिए range ज़ादा चाहिए speed ज़ादा चाहिए तो हम 30,000 देते software वो update करते और हमारी गाड़ी S1 Pro हो जाती तो हमारे पास option होता S1 लेते तो कि हम या तो S1 पे ही रहें या तो S1 Pro में shift हो जाए बट यहाँ पे नोने S1 Pro वालको ले कोई option ही नहीं छोड़ा है हमारे 30,000 रुपए तो हमारे already दिये जा चुके हैं तो personally मैं तो ज्यादा performance पसंद करता हूं इसलिए ठीक है मैं चलिए मैंने 30,000 start में दे दिये कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर आपने अभी बुक नहीं करियोगी तो मेरे हिसाब से आपको S1 बुक करना चाहिए जिस दिन लगा आपको कि S1 आपके लिए sufficient नहीं है range के हिसाब से speed के हिस दे सकते हैं अब हम जो दे चुके हैं हमारे पास S1 में degrade करने का तो option ही नहीं है तो अगर मैं आज की डेट पे बुक करो तो मैं S1 बुक करूंगा क्योंकि अगर बैटरी सेम हैं सब कुछ सेम हैं software का ही फरक है performance upgrade kit बोल के software ही बेच रहे हैं या software के ही पैसे हैं तो मैं S1 लो यह भी नहीं city right के लिए scooter generally होती है तो यह चीज़े और साथ में इसकी बैटरी जल्दी भी चार्ज हो जा रही है और कभी आपको लगे की नहीं में कुछ जादा range ही है तो आप कभी भी shift कर सकते हैं तो बहुत अच्छी सुईधा है अगर आपने अभी तक बुक नहीं किया ह तो मेरी हिसाब से S1 book करिए 30,000 बचाईए और future के लिए अभी भी आप shift हो सकते हैं S1 pro में जैसा company का अभी तक का आज की लेट तक का mail आया हुआ है उस हिसाब से दूसरी चीज़ अगर हम S1 pro आज भी लेते हैं लेकिन उसके features तो June 2022 में खुलेंगे तो क्यों ना हम June 2022 तक आपको जहां मर्जी fix deposit कर दीजे कुछ तो पैसे उपर जाएंगे ही बढ़ेंगे ही June 2022 में जो feature आ जाएगा तब आप अपने 300,000 रुपे निकालेंगे खुला को दे देंगे आपकी गाड़ी S1 से S1 pro बन जाएगी जो कि आज की date में भी सिफ hyper mode ऐसा चीज है जो available है और range थो एक साथ पैसे नहीं फसेंगे आपके और आपके पास option रहेगा कि आप S1 में रहें software update ना करा है 30,000 बचाए 30,000 में बहुत जाएदा units of electricity आ जाएगी उससे आप charge करें जिंदगी बर और खुश रहे हैं दोस्तों गर money control news की माने तो ऐसा हुआ है कि Ola S1 pro की booking बहुत ज्यादा हुई है S1 की कम हुई है तो उन्होंने ये किया है सारा S1 pro बना दिया है और hardware सेम रखा है means battery भी सेम है बट उसको software से lock किया जाएगा तो news की माने तो ऐसा है और जो news है उसका link मैं description में दे दूंगा आप चाहें तो detail में पढ़ सकते हैं वहाँ पे तो इसमें थोड़ा सा सकता है S1 को S1 pro वाले hardware के साथ लेने पर अगर आप upgrade नहीं करेंगे तो में भी range जो है S1 की आनी चाहिए थी चार किलो कम होने के करण वह अब 4 किलो बढ़ जाने के करण कि battery सेम 3 किलो वाट आर के राउंड रहेगी तो ये प्रोब्लम आ सकती है कम range होने की और extra 5-4 किलो weight को आपको bear करना पड़ेगा anytime जब भी आप गाड़ी चलाएंगे बटी से फायदा है कि आपको जब चाहें 30,000 देके software upgrade कराके अपनी गाड़ी को S1 pro बना सकते हैं मेरा तो ये मानना है आपका क्या मानना है ये हमें comments में जरूर बता है ताकि हम जो collective intelligence collective knowledge से जो results सामने आता है वो best होता है मेरी साब से तो आप भी अपनी राइस जरूर दें यहाँ पर ताकि हम सभी को as a community फायदा हो सके लेकिन ऐसी चीज़े कर रहे हैं कि lovers वाली चीज़ थोड़ी सी कम हो जा रही है अब haters बढ़ते जा रहा है ऐसा लग रहा है ओला सवन के लिए तो चले देखते हैं अ बात कर ली डिफ्रेंसस की भी बात कर ली और आपको क्या लेना चाहिए या कैंसल करना चाहिए कि नहीं यह मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं पर बनाए हुए और भी वीडियो में यहां एंडी स्क्रीन पर दे दूंगा दोनों तरफ और यहां पर सब्सक्राइब का बटन ह हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें और मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए टेक कियर